हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं राखी आप सभी का स्वागत करती हूँ Rakhi ki Paathshaala यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बायोलॉजी की दूसरी ब्रांच जिसको कहा जाता है Botany. तो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ Botany. तो चलिए आज हम Botany पढ़ते हैं। और मैंने जो है जूलॉजी जो है लगभग मैं सब कुछ उसमें कंप्लीट कर दिया। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे जो है देख सकते हैं। जैसे कि उसमें मैंने ह्यूमन फिजियोलॉजी की जितनी भी वीडियो है वो जो है बना दी है। जैसे कि आपको स्केलेटन सिस्टम पढ़ना है तो आप ह्यूमन फिजियोलॉजी की प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। और ह्यूमन रेस्पिरेशन पढ़ना है या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ना है, मतलब उसमें जो है आपको सभी चीज़ें मिल जाएंगी ह्यूमन फिजियोलॉजी की प्लेलिस्ट में। और आपको जो है अगर हिंदी से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप हिंदी की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। तो चलिए आज हम Botany पढ़ते हैं। तो जो Botany है ये वनस्पति विज्ञान इसको हम हिंदी में कहते हैं। और Botany का मतलब इसमें क्या करते हैं हम जो इसमें क्या होता है कि जिसमें हम प्लांट के बारे में स्टडी करते हैं उसे जो हम क्या कहते हैं, मतलब बायोलॉजी की वो ब्रांच है जिसमें हम प्लांट्स के बारे में स्टडी करते हैं उसको हम Botany कहते हैं, मतलब वनस्पति विज्ञान। तो आज हम पढ़ेंगे Botany. तो Botany के जो है फादर ऑफ Botany कौन है, तो फादर ऑफ Botany अगर ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो वनस्पति विज्ञान के जनक। तो इसमें जो वनस्पति विज्ञान के जनक हैं फादर ऑफ Botany वो है थियोफ्रेस्टस। तो ये जो है हम थियोफ्रेस्टस जो हैं इन्होंने क्या ऐसा काम किया है जो हम इन्हें जो है फादर ऑफ Botany कहते कहते हैं, मतलब जनक कहते हैं, वनस्पति विज्ञान के जनक कहते हैं। क्यों ऐसा कहते हैं, मतलब क्या इन्होंने किया है ऐसा जो इन्हें हम जनक कहते हैं, मतलब वनस्पति विज्ञान के। तो इन्होंने क्या किया है कि जो प्लांट मार्फोलॉजी है, मतलब पादप आकार की, तो ये मार्फोलॉजी क्या होता है, तो जैसे कि हम आ, प्लांट के केस में मार्फोलॉजी मतलब होता है, और जैसे ह्यूमन में जैसे कि आपने फिजियोलॉजी पढ़ी है तो ह्यूमन में होता है फिजियोलॉजी। तो जैसे कि मार्फोलॉजी क्या होता है, जैसे मैंने एक पेड़ दिखाया कि जैसे कि वह एक पेड़ है, मैंने कहा वो पेड़ है जैसे अमरूद का पेड़ है और मुझे इसकी मार्फोलॉजी बताओ, तो आप उस प्लांट में क्या बताएंगे, मतलब उस प्लांट के पार्ट आपको जो दिख रहे हैं वो उस पार्ट, जैसे कि प्लांट में रूट है, फ्लावर है, लीफ है, ये क्या हुई, तो इन प्लांट के जो आउटर पार्ट हैं, आउटर पार्ट के बारे में स्टडी करने को ही जो है मार्फोलॉजी कहते हैं।
तो आई होप समझ में आया होगा कि जो प्लांट मार्फोलॉजी है वो क्या है, मतलब कि जो प्लांट की आउटर पार्ट के बारे में जो स्टडी करने को हम जो है मार्फोलॉजी कहते हैं। तो और जो है थियोफ्रेस्टस जो हैं इनकी एक बुक है हिस्टोरिका प्लांटेनम, ये क्वेश्चन पूछा जाता है थियोफ्रेस्टस की मतलब जो बुक है इसका नाम पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप इसे मतलब याद रखिएगा। और इसके बाद हम देखते हैं इसमें पढ़ना क्या क्या Botany में, तो जो इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं सिलेबस। तो इसमें जो है हम पढ़ेंगे plant hormone, plant plant hormone पढ़ेंगे। प्लांट हार्मोन यानी कि पादप हार्मोन और प्लांट मार्फोलॉजी, पादप हार्मोन और पढ़ेंगे प्लांट मार्फोलॉजी। तो ये प्लांट मार्फोलॉजी में इसमें मतलब क्या क्या पढ़ेंगे, जैसे कि रूट, रूट हो गया, स्टेम और जो है लीफ हो गई, फ्लावर हो गए, फ्लावर हो गए, फ्रूट हो गए, इन सब चीज़ों के विषय में इसमें पढ़ेंगे। Root, stem, leaf, flower, fruit, plant morphology में। नेक्स्ट आता है फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे और इस मतलब कि प्रकाश संश्लेषण और जो है प्लांट रेस्पिरेशन, प्लांट क्लासिफिकेशन और प्लांट डिसीज यानी कि पादप रोग। तो ये जो है मेन मेन कुछ हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, वो चैप्टर हम पढ़ेंगे और क्वेश्चन भी देखेंगे जो काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं। तो इसमें जो हमारा पहला जो चैप्टर रहेगा प्लांट हार्मोन। तो आज हमने जो है देख लिया सिलेबस और नेक्स्ट वीडियो में हम प्लांट हार्मोन पढ़ेंगे, उसके बाद जो है हम नेक्स्ट जो है प्लांट मार्फोलॉजी वो पढ़ेंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, और वीडियो आपको पसंद आए तो इसे शेयर ज़रूर करिए और लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.